हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मलाई लड्डू की रेसिपी। ये बाहर से आप देख रहे हो कितना दानेदार है और अंदर से बिल्कुल मलाई की तरह सॉफ्ट है। इसको बनाने के लिए हमें पनीर चाहिए होगा, यानी कि छेना। या तो आप मार्केट से ले आइए या आप घर में बनाइए। घर में बनाने के लिए दूध को उबाल कर उस पर दही डालेंगे और थोड़ी देर बाद उसका पनीर अलग हो जाएगा और पानी अलग हो जाता है। अब साफ़ कपड़े पर उसको छान लेंगे, पानी अलग कर देंगे और पनीर अलग कर देंगे। थोड़ी देर के लिए इसके ऊपर एक वज़न रख देंगे, जिससे जो बचा हुआ पानी है वो भी निकल जाएगा और पनीर हमारा ठंडा हो जाएगा। अब इसका पानी भी ड्रेन हो गया है और पनीर भी हमारा बढ़िया सा सॉफ्ट बन के तैयार हो गया है। अब इस पनीर को एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और उसमें हम डालेंगे साथ में मिल्क पाउडर। पनीर और मिल्क पाउडर का मिक्सचर तैयार हो गया है। अब इस पे डालेंगे पिसी हुई चीनी और थोड़ी सी पिसी हुई इलायची। फिर एक बार इसको अच्छे से मिक्स करके इसके हम बनाएंगे लड्डू। ये देखिए, ये लड्डू बनके तैयार हो गए हैं, लेकिन अभी इसमें एक काम और बचा है। एक बोल में हम लेंगे मिल्क पाउडर और लड्डू को उसमें डाल के इस तरीके से हम घुमाएंगे तो इसका एक फ़ायदा ये होता है, खुद के हाथ गंदे नहीं होते, लड्डू अपने शेप में बहुत अच्छे से आ जाता है और लड्डू के ऊपर बहुत अच्छे से सब तरफ इक्वल कोटिंग हो जाती है। अब मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट है ये और बाहर से आप देख रहे हो कितना दानेदार है। मेरी इस बढ़िया सी रेसिपी को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।